कि एक विल्कम बैक फो मैंने देख लॉक्ष फाइनले इंडिया टीम का स्क्वाड का एनाउस्मेंट हो चुका है बेस्ट टेश टूर के लिए थ्री ओडिया इस ट्री टॉन्टी टॉन्टी एंड टू टेस्ट मैच के लिए टीम चुनी जा चुकी है टीम बाहर आ चुकी है एक बिगेस्ट अप्टेट है कि सिखादवन की बापसी हुई है यह साब ने सभी सुना सिखादवन जो की वर्ल्ड कुप में चुटकार बाहर हो गए थे एंड उनकी बापसी हुई एंड कोहली कप्टैन है तो चलिए मैं आपको मैं पहले में टीम दिखा रहता हूं फिर म कि मुझे लगा थे इसान के संभी इसमें ऑप्सन हो सकते क्योंकि इंडिया के किलाप खेल रहे हैं तो लेकिन इस अपन पर ही ब्रोसा दिखाए गया जबिंजड़े यह वर्ल्ड कप सभार्यम का पी अच्छी पारी खेली थे बैट और बॉल्स है एं कुल्दीव यादव यूजी चाहल जो कि हमारे दो रिस्टर स्पीनर है उनको रखा गया के दाज आदव महमा समी भुगनेशर कुमा खली लवन और नवदिव सैनी अम बात करते हैं थ्री टी टॉंटिया स्वार्ड की क्वाली कैप्टान रोइस हमां 22 कैप्टान सिखा दोन अगें के लाउन्स स्पीनर को रखा गया है यहां पर इंट्रेस्टिंग बात यह कि जारे कि त्री ओलांडा स्पीनर को रखा गया जो कि काफिर इंट्रेस्टिंग मूव का सकते हैं और यहां पर यहां पर चली अच्छी बात है नए फास्ट बोलों को अप्सन दिया जा रहा है नबदीर साइनी जो कि अच्छे आसे खिलाफ से खेलते हैं अच्छे स्पीड में बॉलिंग भी करते हैं जो गूड ऑप्सन हो सकते हैं लेकिन डिफ्लैंड यहां पर बुम्रा को होना चाहि कटैना जिन गेर हाने जो कि वाइस कैप्टन है टेस्ट मेंच को रखा गया वाइस के यहां कर्वार केल राहूल को रखा गया है तो आजी यहां आपडेख सकते हैं के राहूल जो आपनए खेल सकते हैंद चैस्वा पूजार हनमा भी रहारोई पीग अप्डेट है कि जो सि तो एक बूट ऑप्शन है लेकिन सिखर दवानागा वन डेटी टॉन्टी में खेलना है तो टेस्ट में क्यों नहीं नहीं खिलाए गया यह बीग ऑप्शन अच्छी स्कॉर्ड देखते क्या करती है तो इस स्कॉर्ड में दो बड़ी चीजे पहला तो सिखते हैं उनकी माप्सिक और दुसरा रोइच समा को टेस्ट में फेस्ट से मौका दिया जाना यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब लगने पांच सेंचुरी मां ते जिसको ध्यान में रखती होई साथ को ली एंड जू चीप सेलेक्टर है उन्होंने फीसर रोइट समा को टेस्ट में कॉल कर लिया एंडेस्ट में फेसर उनकी बाप्सियों गया आज जिनके रहाने वहां के जो बाइस के क्या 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 तों थैंक्यू